हेलो एवरीवन वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल क्लासी ब्राउनी तो कैसे हो आप सब होपी ओल आ डूइंग वेल मैं तो बहुत अच्छी हूँ तो आज हमने मंगाया है आज कुछ फरनीचर डिलिवर हुआ है तो उसी का असेंबली हम करने वाले हैं तो मैंने सोचा कि मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ कि आईक्या के जो फरनीचर होते हैं उनकी असेंबली आपको कैसे करनी होती है because Ikea आपको सिर्फ parts provide कराता है Ikea के जितने भी furniture होते हैं आपको खुद से assemble करने होते हैं तो वो ही सब मैं आपके साथ आज share करने वाली हूँ मैंने try किया है कि मैं अच्छे से आप लोगों को दिखा सकूँ कि कैसे कैसे आप Ikea का furniture assemble कर सकते हूँ तो हमने कुछ इस तरह की table मंगाई है इसी table को आज हम assemble करेंगे actually एक study table है तो इसमें आपको ये एक manual provide किया जाता है कि इसमें आपको instruction provide किया जाते हैं कि क्या करना है और क्या नहीं करना है उसी के साथ Ikea आपको assembly tools provide कराता है और इनके लाव आपको किसी भी tool की जरूरत नहीं है सिर्फ आपको एक screw driver चाहिए and that's it उसी की help से आप proper assembly कर सकते हो इसमें आप यहाँ पे सामने देख सकते हो जो इतने भी आपको screw provide कराई गये है उनकी quantity यहाँ पे लिखी हुई है और अभी आप देख सकते हो किसमें step by step आपको एकदम अच्छे से guide किया गया है अगर इनोंने 8 tools provide कराई है तो कहाँ पे आपको कौन सा tool fit करना है वो proper आपको इस manual में बताया गया है तो जिसे कि आपका जो मतलब आप assemble करते हो बहुत ही जादा easy हो जाता है आपके लिए तो हमने न चारो मतलब जो भी इसमें हमें 8 यह वाले tools provide कराई गये थे और इसमें न सबसे अच्छी बात होती है कि आपको IKEA का जो भी furniture मिलेगा उसमें आपको किसी भी drilling की कोई भी जरूरत नहीं होती है आपको सिर्फ इसको खुद से असेंबल करना है जैसे कि मैंने पहले बताया है सिर्फ एक screw driver की मदद से आपका हो जाएगा उसके बाद इसमें हमने वह वाला step complete कर लिया first and second तो ऐसे ही आगे की सारी जो भी step by step हमें इसकी assembly करनी है वो हम इस manual की मदद से easily कर सकते है अभी ना हमने जो table का top है और side partition है वो उनको joint कर दिया और इसमें जो screw के hall दिये गए है उसमें हमने screw fit कर दिया है जो हम screw driver की मदद से easily assemble कर सकते है अभी मैं आपको दिखाओंगे कि कितना easy है इसको assemble करना तो जैसे कि मैं आपको पहले भी बताया था कि IKEA सब कुछ आपको drill करके भेजता है आपको कुछ से कुछ भी drill नहीं करना होता है आपको सिर्फ इसमें screw एड करना है manual की headset की कौन सा screw कहां पर आपको add करना है तो अभी आप देख सकते हो कि हमने टेबल के सारे parts को joint कर दिया है तो ये भी ना assembly part में ही हमें मिला था जो आप ये screw driver देख रहे हो तो IKEA जो भी आपको tools required होते हैं सारे tools send करता है और अभी ना हमने फटा फट से screw driver की help से पूरा furniture अपना पूरी table assemble कर दी थी और अगर मैं इस table के price की बात करूँ तो इसका price था सिर्फ 1500 रूपीज यह सिर्फ 1500 रूपीज में हमें ये table मिली है और इसकी जो quality है वो काफी काफी ज़्यादा अच्छी है मैंने अपने IKEA hall में भी आप लोगों को बताया था तो यह हो गई है हमारी table assemble बहुत easy process है आप अराम से कर सकते हो ऐसा नहीं है कि आपको खुझ से करना है तो बहुत जादा इसमें आपको दिमागाना पड़ेगा या बहुत जादा महनत का काम है तो बहुत easily आप सको कर सकते हो तो अभी जो यह पार्ट है यह टेबल के बैक साइड में आपको लगाना है I don't know कि यह सपोर्टिंग परपस से दिया गया है या कैसे दिया गया है लेकिन इसमें एक चीज बहुत अच्छी आप जो भी अपना समान रखोगे तो पीछे के साइड गिरेगा नहीं मानलो अग प्लास्टिक फीट प्रोवाइड कराए गये हैं जो आपको एकदम टेबल के नीचे लगाना है ओके एंड एट्स इट आपने देखा कि कितना क्विक एंड एजी प्रोसेस था हमाई टेबल अराम से असेंबल हो गई है एंड यस इस टेबल का लिंक में डिस्रिप्शन बॉ था बाए टेक्र एंड वन एपने वागए टेबल ग्रवाइड बॉ्ट प्रोसे से नीचे य।